Welcome to amazing classes. आज हम लेकर के आए हैं Suspensions of Mixtures के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कुछ, और उसके बाद आज ही नया टॉपिक है solutions, suspensions and colloidals and solubilities, and solubilities के इफेक्ट क्या है टेम्परेचर पे, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज क्या है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो क्या है, sea water is purified. First question क्या है, sea water is purified by what process. अगर तो आपको हम कल बताए थे कि कौन सा प्रोसेस था, वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन था। और डिस्टिलेशन सिंपल प्रोसेस है जो कांस्टेंट टेम्परेचर होता है। और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या है, अलग अलग टेम्परेचर रेंज पे आपको अलग अलग पेट्रोलियम प्रोडक्ट मिलता है। अगर सी वाटर यहाँ से आ रहा है तो बावन डिग्री पे कुछ मिलेगा, फिर चौवन डिग्री पे मिलेगा, फिर अंठावन डिग्री पे मिलेगा, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट फ्रैक्शंस पे आपको पेट्रोलियम प्रोडक्ट मिलते रहेगा। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन क्या है, chromatography technology is used. Chromatography technology is used. अब कौन क्या था कि क्रोमेटोग्राफी क्या था, कलर पिगमेंट्स को पता करना था, यानी आइडेंटिफाई कलर सब्सटेंस। और दूसरा क्या, डिटरमाइनिंग द स्ट्रक्चर ऑफ सब्सटेंस, ये नहीं था। Separating the substance from mixtures, ये भी अलग प्रोसेस था। और चौथा क्वेश्चन है नन ऑफ दिस। तो क्या है, identify the colour of the substance. ठीक है, थर्ड क्वेश्चन क्या है, to separate water from wet cloth in washing machine which process is formed, followed. कौन सा प्रोसेस बताए थे, सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन में क्या होता है कि क्या बोलते हैं, जो वेट क्लोथ का जो पानी होता है वो, वो क्लोथ से निकाल देता है। वेट मतलब क्लोथ मतलब जो अगर कपड़ा में पानी है तो वो सेंट्रीफ्यूगल से निकाल देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, उसके बाद एवोपरेशन में क्या होता है, अगर साल्ट प्लस वाटर है, अगर इसको एवोपरेट करेंगे तो वाटर एवोपरेट कर जाएगा और साल्ट डिपोजिट कर जाएगा। क्रोमेटोग्राफी क्या है, कलर टेक्नोलॉजी, और डिस्टिलेशन क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे हीट करना है। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, when cream is separated from milk the density of the milk क्या होगा। अब बताइए, पहले तो हम ये बता चुके हैं कि क्रीम भी सेपरेटेड कर मिल्क से अगर क्रीम निकालते तो वो भी कौन सा प्रोसेस फॉलो करता है, सेंट्रीफ्यूगेशन फॉलो करता है। ठीक है, सेंट्रीफ्यूगेशन ही फॉलो करता है। तो होता क्या है, ये क्वेश्चन आया हुआ, when cream is separated from milk the density of the milk वो इंक्रीज कर जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन कौन सा है, two immiscible liquid can be separated by, two immiscible liquid can be separated by, क्या बताए थे, सेपरेटिंग फ्यूनॉल से निकलता है। जो फ्यूनॉल होता है, अगर ऑयल और वाटर का अगर है, अगर ये यहाँ पे स्टैंड है, उस स्टैंड में अगर फ्यूनॉल अगर लगा दिए हैं तो ऑयल और वाटर डालेंगे तो वाटर ऊपर चला जाएगा, वाटर नीचे आ जाएगा और ऑयल ऊपर, ऊपर डिपोजिट रह जाएगा, ऑयल ऊपर रह जाएगा और वाटर और वाटर को फिर यहाँ से इसको ओपन करके वाटर कंटेंट कर लेंगे और ऑयल ऊपर रह जाएगा। तो इसी तरह सेपरेटिंग फ्यूनल इसका ऑप्शन होगा। चलिए अब आगे बात करते हैं न्यू टॉपिक का।
हाँ तो आज हमारा न्यू टॉपिक क्या है? Solution, Suspension and colloid. ये भी एक तरह का जो प्योर सब्सटेंस का ये टोटल टॉपिक अभी तक कौन सा चल रहा है? प्योर सब्सटेंस का चल रहा है। क्या चल रहा है? प्योर सब्सटेंस का चल रहा है, ठीक है। प्योर सब्सटेंस, प्योर सब्सटेंस में ही आता है मिक्सचर्स, जो कि इम्प्योर सब्सटेंस में, प्योर सब्सटेंस है मिक्सचर्स, मिक्सचर्स में हेट्रोजीनियस, होमोजीनियस एलिमेंट्स, कंपाउंड जो सब्सटेंस चल रहे थे उसी जब में चल, चल रहे थे। तो इसी में एक टॉपिक है Solution, Suspension and Colloids, जहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सॉल्यूशन क्या है? It is a homogeneous mixture. देखिए हर को हम तीन सेक्शन में बांट कर दिए हैं और उसी के सेम सेम चीज है, ठीक है। तो सॉल्यूशन क्या है? Solution is a homogeneous mixture, मतलब कंपोजिशन दोनों का सेम होगा। यानी अगर, अ, अगर साल्ट एंड वाटर का बात करें तो ये आप पूरा होमोजीनियस एक दूसरे को मिल जाएगा, तो इसको आप टेस्ट से पता कर सकते हैं, ना कि देख करके पता कर सकते हैं। तो यह, यह Suspension क्या है? It is a heterogeneous mixture, ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स है, ठीक है। और उसी के साथ में कोलाइडल क्या है? It appears to be homogeneous, वो दिखाई देता है होमोजीनियस में, बट इट एक्चुअली हेट्रोजीनियस है। यानी सॉल्यूशन और Suspension के बीच में कोलाइड, कोलाइडल सॉल्यूशन अपना लाइज करता है। तो पहले यहाँ ये वाला रॉक बात करते हैं, उसके बाद ये सेक्शन, फिर ये सेक्शन, ठीक है। तो solution, solution is a homogeneous mixture, ठीक है। अब size of the solute particle in solution कितना होगा? वो लेस देन वन नैनोमीटर होगा। अब देखिए सॉल्यूट, सॉल्वेंट और सॉल्यूशन कैसे बनता है? सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, और तब जाकर के बनता है वो सॉल्यूशन। सॉल्यूट क्या है? जो कि सॉल्यूशन सॉल्वेंट में घुलता है, और सॉल्वेंट वो है जो सॉल्यूट को अपने अंदर घुलने देता है, तो उसको क्या बनता है? सॉल्यूशन बनता है। तो नीचे हम डील किए हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है? It can not be seen by naked eye, even with microscope से भी आप नहीं देख सकते हैं, क्योंकि नमक और चीनी, नमक और पानी का अगर घोल अगर आप देखें अपने आंख से तो आपको नहीं नजर आएगा, और इवन थ्रू आप माइक्रोस्कोप से भी देखना चाहेंगे तो भी नहीं होगा। उसके बाद क्या है, ये फिल्टर पेपर से भी नहीं आप उसको निकाल सकते हैं, अगर फिल्ट्रेशन करेंगे तो भी ये नहीं होगा। फिर स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी नहीं होगा। स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये लाइट जब जाएगा तो यहाँ कोई पार्टिकल्स ही प्रेजेंट नहीं होंगे, सॉलिड पार्टिकल जो कि इसको, इसके लाइट को स्कैटर कर सके, वो लाइट क्या होगा, सीधा पार कर जाएगा, ठीक है। इसी को टिंडल, टिंडल इफेक्ट भी बोलते हैं। टिंडल इफेक्ट यहाँ नजर नहीं आता है। तो एग्जाम्पल क्या हो गया? एग्जाम्पल है आपका साल्ट सॉल्यूशन, शुगर सॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं Suspension का। Suspension क्या है? Suspension it is a heterogeneous mixture, मतलब यहाँ पे दोनों मिलनशील नहीं होते हैं, आपको कुछ अमाउंट ऑफ सॉल्यूट नजर ही आएगा उसके अंदर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, size of the solute particle in Suspension में क्या होता है, ग्रेटर देन हंड्रेड नैनोमीटर होता है, नैनोमीटर हंड्रेड नैनोमीटर से भी ज्यादा होता है। इसको आप देख सकते हैं आंख से, ठीक है। इसको फिल्टर पेपर से भी आप फिल्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद है इसको स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी होता है, क्योंकि जब लाइट अगर इस यहाँ से अगर पास करेगा तो इसके अंदर सॉलिड पार्टिकल होगा उसे टकराएगा और वो स्कैटर्ड कर जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या होगा, चॉक, चॉक वाटर मिक्सचर, अगर वाटर में चॉक को वाटर है, वाटर है उसके अंदर चॉक पाउडर डाल देंगे तो वो मिक्सचर को आप Suspension होगा, वहाँ पे आप चॉक पाउडर, चॉक पाउडर को आपको दिखाई देगा, छोटा छोटा पार्टिकल दिखाई देगा, और उस पर अगर लाइट अगर स्कैटर, लाइट अगर, अगर इंसिडेंट करेगा तो वो स्कैटर्ड कर जाएगा, ठीक है। फिर क्या है, sand particles suspended in water, अगर वाटर में सैंड पार्टिकल्स भी अगर डाल देते हैं तो भी आपको दिखेगा, ठीक है। उसके बाद है कोलाइडल। कोलाइड क्या है, ये इंटरमीडिएट है किसके बीच में, सॉल्यूशन और Suspension के बीच में जो स्टेट आ, स्टेज आता है उसी को बोलते हैं कोलाइडल सॉल्यूशन, ठीक है। तो it appears to be homogeneous, वो दिखाई देता है होमोजीनियस में, बट वो एक्चुअली क्या है, हेट्रोजीनियस है। पहले ही बोल चुके हैं क्या, it appears to be homogeneous but it but actually it is heterogeneous, एक तरह का हेट्रोजीनियस है। तो देखिए साइज क्या होगा, ये दोनों के बीच लाइज करता है, यानी एक नैनोमीटर से लेस और उससे बड़ा भी नहीं होना चाहिए, इससे कम भी नहीं होना चाहिए और इससे बड़ा भी नहीं होना चाहिए, यानी ये कितना साइज इसके बीच में होगा। ये भी सीन नहीं कर सकते, इसको माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते हैं, फिल्टर पेपर से भी इसको नहीं कर सकते हैं, और स्कैटरिंग ऑफ लाइट लेकिन होता है क्योंकि इसमें सॉलिड हल्का हल्का आपको नजर आएगा, ठीक है। तो इसका क्या है एग्जाम्पल क्या है, soap solution, milk, ink, blood. एक तरह से सोचिए कि पूरे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप बात करते हैं तो कोलाइडल सॉल्यूशन का ही सबसे ज्यादा पॉइंट पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए अब नीचे देखते हैं क्या है। तो अभी बताएँ हम तब से सॉल्यूट का आपको चर्चा हो रहा है कि सॉल्यूट का साइज क्या होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए। तो सॉल्यूशन बनता कैसे है, सॉल्यूशन ऐसे बनता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट जाकर के सॉल्यूशन बनता है। तो क्या होता है, सॉल्वेंट में मिलता है, सॉल्यूट ऐसा चीज है जो सॉल्वेंट में जाकर के मिलता है, और सॉल्वेंट वो चीज है जो सॉल्यूट को अपने अंदर घुलने देता है। सॉल्यूट वो, सॉल्वेंट वो चीज है जो सॉल्यूट को अपने अंदर घुलने देता है, और सॉल्वेंट वो चीज है जो कि, सॉल्वेंट, सॉल्यूट वो चीज है जो सॉल्वेंट के अंदर मिलता है, ठीक है। तो सॉल्यूट क्या है, सॉल्वेंट में मिलता है, और सॉल्वेंट क्या है, सॉल्यूट को अपने में घुलने देता है, तो क्या बनता है, सॉल्यूशन मिलता है, ठीक है। तो बात करते हैं फिर क्या है, concentration of solution. Concentration of solution क्या बोलता है, अगर कोई भी है तो उसमें कंसंट्रेशन कैसे होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, amount of solute by amount of solution. तो इसको रिप्रेजेंट करने का दो तरीका है, मास बाई मास परसेंटेज और mass by volume of percentage of solution, ठीक है। Mass by mass percentage of, mass by mass percentage of solution और mass by volume percentage of solution. जैसे आप जब आप क्या बोलते हैं, आप एयर का जब आपको मिक्सचर दिया जाएगा तो बोला जाएगा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का डिफ्रेंशिएट बोलेगा अठहत्तर परसेंट है और बत्तीस परसेंट है।
बाय वेट और बाय वॉल्यूम अड़सठ है। तो इस तरह से आपको वो बताता है। तो इसमें क्या होगा, मास बाय मास परसेंटेज का मतलब क्या हुआ, mass of solute, mass of solute by mass of solution. और मास बाय वॉल्यूम का मतलब क्या होगा, mass of solute by volume of solution होगा। ये कंसंट्रेशन नापने का सॉल्यूशन का एक तरीका है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, देखते हैं आगे क्या है। हाँ जी, तो अब क्या है, ये exam, exam point of view से सबसे आपको बोलते हैं कोलाइडल सबसे ज्यादा पूछा जाता है, और उसी का है कॉमन एग्जाम्पल ऑफ कोलाइडल्स क्या होता है, ठीक है। तो इसको देखिए, एक टेबल बना हुआ है, इस टेबल को आपको दिमाग में रखना ही हो, रखना होगा। एग्जाम अगर क्रैक करना है तो कुछ ना कुछ आपको दिमाग में रखना होगा, जो जहां से एकदम परफेक्ट क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या पूछता है, यहाँ पे देखिए हम सेक्शन क्या है, disperse phase, dispersing medium, type और एग्जाम्पल, ये चार सेक्शन है, ठीक है। तो डिस्पर्स, डिस्पर्स्ड फेज क्या है, मतलब सॉल्यूट है, मतलब छोटा अमाउंट में मिलाएंगे, और डिस्पर्सन मीडियम क्या है, सॉल्वेंट है, जहां पे आप वो अपने अंदर घुलने देगा। तो इसको तीन कैटेगरी में बांटे हैं, डिस्पर्सन मीडियम को, सॉल्वेंट को। सॉल्वेंट कैसा हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, और उसके बाद गैस हो सकता है, ठीक है। तो पहले सॉलिड का बात करते हैं, फिर लिक्विड का बात करेंगे, तब गैस का बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए डिस्पर्सन मीडियम तीनों में सॉलिड था, ठीक है। सॉलिड के अंदर ही हम क्या मिला रहे हैं, गैस मिलाएंगे एक बार, एक बार लिक्विड मिलाएंगे, फिर एक बार सॉलिड मिलाएंगे, ठीक है। तो देखिए जब गैस को सॉलिड के अंदर मिलाइएगा तो क्या बनेगा, फोम बनेगा। कैसा टाइप का बनेगा, फोम। फोम का मतलब यहाँ पे एग्जांपल क्या है, फोम्स या रबर या स्पॉन्ज। स्पॉन्ज जो सॉलिड रहता है उसके अंदर गैस भरता है, आप इसे स्पंज कीजिएगा तो वहां से एयर बबल्स निकलेगा, तो क्या होगा, वो एयर्स निकलेगा, ऐसे स्पंज करता है, एयर फिल्टर का काम भी करता है। तो यानी गैस क्या करेंगे, गैस को अगर सॉलिड के अंदर मिलाएंगे तो क्या होगा, फोम बनेगा, ठीक है। अगर लिक्विड को सॉलिड के अंदर मिलाएंगे, लिक्विड को सॉलिड के अंदर मिलाएंगे, अगर लिक्विड स्मॉल क्वांटिटी है और सॉलिड ज्यादा क्वांटिटी है तो वहां क्या बनेगा, जेल बनेगा। तो इसी तरह आप जेली, चीज, बटर, ये सब क्या किसका एग्जाम्पल है, लिक्विड इन सॉलिड का बात है, यानी जेल है, ठीक है। उसके बाद क्या है, सॉलिड को अगर सॉलिड के अंदर मिलाइएगा, मतलब सॉलिड सॉल्यूट है और सॉलिड सॉल्वेंट है, तो क्या बनेगा, सॉलिड सॉल्यूशन बनेगा। उस सॉल्यूशन को क्या बोलेंगे आप, कलर्ड जेमस्टोन। जेमस्टोन में देखिएगा कि एक सॉलिड है, उसके अंदर में लाल, पीला, हरा, नीला ऐसा करके जेमस्टोन रहता है, तो वो कैसा एग्जाम्पल है, सॉलिड इन सॉलिड का एग्जाम्पल है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अब डिस्पर्सन मीडियम क्या होगा, मतलब सॉल्वेंट क्या होगा, लिक्विड होगा। यहाँ पे तीनों लिक्विड ही होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिक्विड, लिक्विड, लिक्विड। अब क्या होगा, लिक्विड के अंदर आप गैस मिलाइएगा, ठीक है। तो गैस को लिक्विड के अंदर मिलाने से क्या बनेगा, फोम बनेगा। अभी यहाँ कंफर्म, कंफ्यूज मत कीजिएगा ये फॉर्म और ये फॉर्म के बीच में, ठीक है। ये फॉर्म दूसरा है, इसका एग्जाम्पल क्या है, सेविंग क्रीम। सेविंग क्रीम आप देखिएगा क्या होता है, लिक्विड के अंदर गैस रहता है, जो कि आपको फोग बनाने का फॉर्म आपका बनने लगता है जब आप उसको वाटर साथ मिक्स करते हैं तो क्या होता है, वो फॉर्म बने रहता है, ठीक है। Liquid in liquid exam point of view से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या है? लिक्विड इन लिक्विड, अगर डिस्पर्सन मीडियम, डिस्पर्सन मीडियम अगर लिक्विड है और डिस्पर्स फेज अगर लिक्विड है तो क्या बनता है, उसको टाइप को बोलते हैं इमल्सन। इमल्सन का एग्जाम्पल क्या है? मिल्क, फेस क्रीम एक्सेट्रा, ठीक है। <clears throat> उसके बाद क्या है? Solid in liquid, means liquid क्या है? सॉल्वेंट है, और सॉलिड क्या है? सॉल्यूट है। अगर सॉलिड को लिक्विड के अंदर डालेंगे तो सॉल्यूशन बनेगा और उस सॉल्यूशन को क्या बोलेंगे? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या फिर मड, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? गैस। गैस, गैस क्या है? डिस्पर्सन मीडियम क्या रहेगा मेरे पास? गैस रहेगा, ठीक है, गैस रहेगा। डिस्पर्सन मीडियम में मेरे पास क्या रहेगा? गैस रहेगा। तो क्या होगा, लिक्विड को अगर गैस में डालेंगे, अगर लिक्विड को गैस में डालेंगे तो क्या बनेगा? एरोसोल बनेगा। तो वो एरोसोल का नाम क्या होगा? फोग और क्लाउड जिसको बोलते हैं। आप देखिएगा फॉग जो अब, ठंडे के दिन में बहुत सारा फॉग होता है, उस फॉग में क्या होता है, गैस का अमाउंट जाता है और लिक्विड हल्का हल्का उसके अंदर रहता है। जब उसको छुइएगा तो आपके हाथों में पानी नजर आएगा, ठीक है। <clears throat> उसके बाद क्या है? सॉलिड इन गैस। अब देखिए आपको फिर कंफ्यूज कीजिएगा कि गैस इन सॉलिड क्या है और सॉलिड इन गैस क्या है। तो जब डिस्पर्सन मीडियम का बात हम कर रहे हैं सर, जब डिस्पर्सन मीडियम का बात कर रहे हैं, डिस्पर्सन मीडियम में जब सॉलिड डाले मीन सॉलिड का अमाउंट ज्यादा होगा, और जब डिस्पर्सन मीडियम में हम गैस का बात कर रहे हैं तो गैस का अमाउंट ज्यादा होगा, ठीक है। <clears throat> तो ये यहाँ पे क्या है, सॉल्यूट, सॉलिड कम है और गैस ज्यादा है, तब मिलेगा तो क्या बनेगा? एरोसोल बनेगा, और तब बनेगा क्या? स्मोक और ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट, ठीक है। क्वेश्चन आएगा तो आपको पता चल जाएगा कैसे पूछता है, ठीक है। आपसे पूछेगा foam is the type of which colloidal, तो आप बोलिएगा फोम, फोम इन रबड़। अब आपका क्या होगा? गैस इन सॉलिड होगा, ठीक है। आपसे पूछेगा emulsion, emulsion milk, milk is emulsion of which type of colloidal solution, तो लिक्विड इन लिक्विड का होता है, ठीक है। इस तरह से आपका क्वेश्चन टिक लग जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, अब नेक्स्ट बात करते हैं सॉल्युबिलिटी का। अभी तक आप सॉल्यूशन देखें, सॉल्यूशन में सॉल्यूशन कैसे बनता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट बनता है और वो क्या कला, वो बनता है सॉल्यूशन। तो कोई भी चीज का सॉल्युबिलिटी होगा तो सॉल्युबिलिटी होता क्या है, देखिए हर कोई का एम क्या होता है कि जो अगर आप किसी को अगर शरबत पेश कर रहे हैं, अगर घर में कोई मेहमान आया शरबत पेश कर रहे हैं, तो आप क्या चाहिएगा कि जितना भी वाटर, वाटर में चीनी डाले हैं वो पूरा पूरा मिल जाए। ऐसा तो नहीं चाहिए कि उसमें क्या हो कि चीनी का क्वांटिटी आपको दिखाई दे, ऐसा तो नहीं चाहिएगा। अगर बराबर आपको मिलना चाहिए। हर कोई का एम क्या होता है कि सॉल्यूट पूरा मिलना चाहिए, तो उसका भी तो कुछ अपना भी तो अपना भी तो क्राइटेरिया होता है ना कि भाई इतना इतना डालेंगे तो इतना इतना आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर 100 ग्राम अगर डाल रहे हैं वाटर में, अगर द-, 5 ग्राम चीनी डाल रहे हैं तो इजिली मिल जाएगा, लेकिन उसको टाइम तो लगेगा ना मिलने के लिए, तो उसी को कहते हैं सॉल्युबिलिटी। तो सॉल्युबिलिटी का डेफिनेशन क्या है, maximum amount, maximum amount of a solute which can be dissolved in 100 gram of solvent. अब सॉल्वेंट का भी परफेक्ट एक 100 ग्राम ले लिए एट अ स्पेसिफाइड टेम्परेचर, कोई स्पेसिफाइड टेम्परेचर पे, ठीक है।
अब क्या होता है देखिए, सॉल आप तो बोले सॉल्यूट को तो आप पूरा सोच रहे हैं कि हम पूरा घुला लें, तो सॉल्वेंट भी तो अपना क्राइटेरिया रखेगा कि हम भी भाई कुछ इतना ही अमाउंट तक इस चीज को घुसा सकते हैं, घुमा मतलब घुमा घुला सकते हैं, उसके बाद हमको ही बढ़ाना पड़ेगा तब तुम उसके बाद बढ़ाओ, ठीक है। तो इसी तरह क्या होता है टेम्परेचर। तो अब क्या होता है, अगर हम पोटासियम नाइट्रेट का बात करते हैं, अगर पोटासियम नाइट्रेट यानी के एन ओ थ्री अगर वाटर के साथ अगर हमको रिएक्ट कराना है तो हमको 20 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ेगा, तब जाकर के 100 ग्राम वाटर में 32 ग्राम के एन ओ थ्री मिल जाएगा। समझे क्या बोले हम? पोटासियम नाइट्रेट को अगर हाइड्रोजन अगर वाटर में अगर हमको मिक्स करना है तो उसके लिए टेम्परेचर का रेंज क्या होना चाहिए, 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तब जाकर के क्या होगा कि 100 ग्राम में 32 ग्राम पोटासियम नाइट्रेट मिक्स हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या निकला कि solubility of potassium nitrate is 32 gram at 20 degree Celsius, यानी सॉल्युबिलिटी क्या है पोटासियम नाइट्रेट का, 32 ग्राम है, कितना पे, 20 डिग्री सेल्सियस पे। तो रिएक्शन देखते हैं क्या होता है। अगर के एन ओ थ्री को अगर पोटासियम नाइट्रेट को तोड़ते हैं तो क्या होता है, के प्लस एन ओ थ्री माइनस होता है, और उसको वाटर साथ रिएक्ट करते हैं तो वाटर को तोड़ते हैं तो क्या निकलता है, एच प्लस और ओ एच माइनस होता है। अगर 20 डिग्री सेल्सियस पे देते हैं तो क्या बनता है, के ओ एच बनता है और एच एन ओ थ्री बनता है, ठीक है। ये रिएक्शन हो गया। तो अब सॉल्युबिलिटी का क्या होता है, इफेक्ट होता है। आपसे पूछता है कि इफेक्ट क्या पड़ता है सॉल्युबिलिटी का टेम्परेचर और प्रेशर पे, तो देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो देखिए टेम्परेचर का सॉल क्या होता है सॉल्युबिलिटी पे, तो सॉल्युबिलिटी भी दो चीज पे डिपेंड करता है। क्या आप सॉलिड को लिक्विड में मिला रहे हैं या गैस को लिक्विड में मिला रहे हैं, ठीक है। तो दो देखिए, अगर सॉलिड को लिक्विड में मिलाया जा रहा है, सॉलिड को लिक्विड में मिलाया जा रहा है तो सॉल्युबिलिटी क्या करता है, टेम्परेचर के साथ इंक्रीज कर जाता है। जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करेगा वैसे वैसे आपको ये, अ, सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करेगा। और गैस में जस्ट अपोजिट होता है, और गैस को लिक्विड में मिलाएँगे solubility inversely proportional to temperature होता है, यानी टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी डिक्रीज करेगा, अगर सॉल्युबिलिटी, अगर टेम्परेचर डिक्रीज करेगा तो सॉल्युबिलिटी क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा। यही एक प्रोसेस है। और इसी में सॉलिड को लिक्विड में मिलाया जाए तो प्रेशर अनअफेक्टेड होगा, प्रेशर से अनअफेक्टेड मतलब प्रेशर से कोई उसको वास्ता नहीं है। लेकिन अगर गैस को लिक्विड में मिलाया जाए तो solubility directly proportional to the pressure होगा। ये हेनरीज लॉ दिए थे, हेनरी ने बताया था कि अगर प्रेशर बढ़ाते हैं तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगा, कब, जब गैस को लिक्विड के अंदर मिलाया जाए। या आप आगे जाके इंट्रोपी इंट्रोपी कंसेप्ट है, आगे जाके आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल चाहिए तो अगर आप देखिए कि अगर आपको अगर घर में आप चाय बनाते हैं तो आप देखिए कि जब आप अगर टाइम आपको चाहिए, अगर टाइम से आपको खौलाना है, थोड़ा टाइम चाहिए आपको, ठीक है, तो क्या हो गया, आप एक ही बार दूध में चीनी चाय पत्ती सब डाल दीजिए एक साथ में और उसको टेम्परेचर पे छोड़ दीजिए, तो वो क्या होगा, धीरे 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 चाय बॉयल होगा। लेकिन अगर बहुत जल्दी बनाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दूध को खौला दीजिए और उसके अंदर चीनी और चाय पत्ती डाल दीजिए, देखिए चाय का आप टाइमिंग देख लीजिएगा, चाय आपको जल्दी बन जाएगा, ठीक है। तो यही चीज है कि अगर लिक्विड को टेम्परेचर को इंक्रीज कर दे और तो सॉल्युबिलिटी क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा। टेम्परेचर को इंक्रीज करने से उसका सॉलिड आपको, सॉलिड के लिक्विड अगर लिक्विड में मिलाया जाए तो सॉलिड टेम्परेचर के साथ इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं क्या, ये दो चेंज, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज, दोनों चीज न्यू सब्सटेंस पढ़ा आप तब से देख रहे हैं सॉल्यूशन हो रहा है, कुछ ना कुछ न्यू चीज बन रहा है, कभी नई चीज नहीं बन रहा है, तो क्या है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आता है क्वेश्चन यहाँ से। क्या होता है फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज। तो फिजिकल चेंज में क्या होता है, no new substance are formed, कोई भी नया सब्सटेंस नहीं फॉर्म्ड होता है, लेकिन केमिकल चेंज में न्यू सब्सटेंस आर फॉर्म्ड होता है, आप देखिएगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है, melting of ice, boiling of water. आप मेल्ट आइस को मेल्ट करने से आपको नया चीज नहीं मिलेगा, अगर वाटर है तो वाटर ही मिलेगा। बॉइलिंग ऑफ वाटर कीजिएगा तो वाटर से तो वेपर बनेगा, तो वो वेपर को जब फिर वापस कीजिएगा तो वो आपको वाटर ही मिलेगा, उसका चेंज नहीं होगा। ये वाटर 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 से ये दूसरा कुछ नहीं बन जाएगा। और यहाँ आइस है तो आइस भी वाटर का ही है, वाटर को चेंज कीजिएगा तो ये बनेगा और इसको चेंज कीजिएगा तो वो बनेगा, ठीक है। तो ये परमानेंट चेंज नहीं होता है, इसको आप रिवर्सिबल कर सकते हैं। और उसमें क्या है, mass of substance is not alter, change नहीं करता है mass of substance, mass of substance कभी चेंज नहीं करता है। और यहाँ हीट भी बहुत कम होता है, ठीक है। केमिकल चेंज में क्या होता है कि न्यू सब्सटेंस आर फॉर्म्ड होता है। तो केमिकल चेंज में क्या होता है, न्यू सब्सटेंस आर फॉर्म्ड होता है, ठीक है। तो बर्निंग ऑफ पेपर एग्जांपल क्या है, burning of paper, rusting of iron, formation of curd from milk, cooking of food, एक नया चीज आता है। यह क्या होता है, परमानेंट चेंज होता है। आप कुकिंग फूड को कुक करके उसका दोबारा उसको फूड नहीं बना, आपको उसको सब्जी नहीं बना सकते। मतलब अगर आप अगर आप अगर आलू और प्याज को एक साथ भून देते तो फिर से अलग अलग आलू और प्याज अलग से नहीं आप फॉर्म कर सकते हैं। पेपर को बर्न करने के बाद आप फिर उसको वापस पेपर नहीं बना सकते। आयरन को रस्ट करने के बाद आप फिर से उसके झाड़ करके आयरन बना सकते हैं, लेकिन वो रस्ट होने के बाद उसका कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी खराब हो ही जाता है, ठीक है। कर्ड से मिल्क बनाने के बाद आप मिल्क को फिर कर्ड नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो ये परमानेंट चेंज है। इसमें क्या होता है, मास ऑफ सब्सटेंस चेंज करता है, कुछ अमाउंट उसका खत्म होता है। इसमें भी हीट क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। तो इसके बाद एक एग्जाम्पल क्या है, बर्निंग ऑफ कैंडल्स। हमेशा पूछा जाता है बर्निंग ऑफ कैंडल क्या है, ये क्या है, एक फिजिकल और केमिकल चेंज दोनों होता है, ठीक है। तो यहाँ तक अभी तक हम पढ़ा दिए क्या, प्योर सब्सटेंस पूरा खत्म हो गया आपका, स्टेट ऑफ मैटर खत्म हो गया, state of pure substance impure substance में ही एलिमेंट्स कंपाउंड सब खत्म हो गया, सॉल्यूशन खत्म हो गया, सॉल्वेंट खत्म हो गया, Suspension, उसके बाद concentration, physical change, chemical change, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और सब शेयर कीजिए चैनल को और सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.